Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और जिन्होंने मुझे मैसेज किया है उनका नाम है रवि तेजा। ये आप स्क्रीन पर उनके स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो मैसेजेस के। तो उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज किया था और दोस्तों उन्होंने मुझसे मैसेज में कहा है कि जो उनकी गाड़ी की डैशबोर्ड लाइट होती है यानी कि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर लाइट होती है वो उनकी वर्क नहीं कर रही है, तो उसको कैसे ठीक करना है। तो दोस्तों ये वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाली है। और दोस्तों आप भी मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पर आकर मुझे फॉलो करें और डायरेक्ट वहां पर मुझे आकर मैसेज कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट और करता हूं आपसे, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना और साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक कर देना।
तो दोस्तों ये है हमारा Santro का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और यहाँ पर अभी कोई लाइट नहीं आ रही है क्योंकि दोस्तों अभी मैंने चाबी इसमें लगाई नहीं हुई है, चाबी मेरे हाथ में है, ये देख सकते हो। और दोस्तों मैं इसमें आपको चाबी लगाकर दिखाता हूँ और इसको इसकी इग्निशन को ऑन करके दिखाता हूँ, यहाँ पर हमारी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में लाइट आती है या नहीं आती है। ठीक है दोस्तों, ये मैंने चाबी लगाई यहाँ पर और मैंने इग्निशन को ऑन किया और एक बार और चाबी को यहाँ पर घुमाता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कोई लाइट नहीं आई है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमेशा इस पर जो लाइट आती थी वो एक यहाँ पर आती थी, जो हमारा हैंड ब्रेक होता है उसकी लाइट आती थी और एक बैटरी का निशान आता था यहाँ पर बना हुआ और एक और आता था इंजन का। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों मेरे जो स्टीरियो है उसके अंदर प्रॉपर पावर आ रही है लेकिन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर लाइट नहीं आ रही है। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं यहाँ पर इसको चाबी को निकाल लेता हूँ दोस्तों और उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि क्या करना है। सबसे पहले चाबी को निकाल के रख देना है एक साइड पर और दोस्तों फिर उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड आना है जहाँ पर हमारे ब्रेक पैडल वगैरह होते हैं और उसके बाद यहाँ पर एक हमारा फ्यूज़ बॉक्स होता है। ठीक है दोस्तों, इसको केबिन फ्यूज़ बॉक्स बोलते हैं जो हमारे केबिन के अंदर होता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर इसमें काफ़ी सारे फ्यूज़ लिखे हुए होते हैं जो कि अभी फ़िलहाल हमें किसी और फ्यूज़ के बारे में बात नहीं करनी है, सिर्फ हमारे जो क्लस्टर है उसके ऊपर बात करनी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हो ये ऊपर से दूसरे नंबर पर 10 एम्पियर का फ्यूज़ है क्लस्टर का। मैं आपको थोड़ा पास से दिखा देता हूँ और ये देख सकते हो दोस्तों, ये 16 नंबर का फ्यूज़ है 10 एम्पियर का, जिसके ऊपर लिखा हुआ है क्लस्टर। तो इसको चेंज, चेंज क्या हमें पहले देखना है कि वो ख़राब है या कोई और कमी है। तो सबसे पहले हमें अपना ये फ्यूज़ बॉक्स खोलना होगा। तो इसको खोलने के लिए यहाँ पर इसका क्लिप को अनलॉक करना है और एक क्लिप यहाँ पर ऊपर होता है तो इसको हटाना है, तो जो इसका कवर है वो यहाँ से निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देख ले देख लेते हैं दोस्तों, इसके अंदर हमारे तीन लाइन बनी हुई है फ्यूज की। दोस्तों जैसे कि हमारे बाहर इस कवर के ऊपर पूरा छपा हुआ है कि कौन सा फ्यूज कहाँ पर है, तो उसी के हिसाब से इसको डायग्नोस कर लेना है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि इसमें एक दो तीन लाइन बनी हुई है कवर के ऊपर, ऐसे ही वहाँ पर फ्यूज की तीन लाइन है, एक दो तीन। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम इसको डायग्नोस करने के लिए सिंपल से देखेंगे, जो हमारी तीसरी लाइन है उसके ऊपर वाले साइड से दूसरा फ्यूज़ हमारा जो है क्लस्टर का है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ऊपर वाली ऊपर की साइड से दूसरा, तो ऐसे ही तीसरी लाइन में हम ऊपर के साइड से दूसरे वाला फ्यूज़ जो है दस एम्पियर का, ये हमारा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का फ्यूज़ है। तो इसको निकालने के लिए ये मैं सिंपल सा फ्यूज़ टूल यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, जो कि हर गाड़ी के अंदर होता है। तो इसको सिंपली यहाँ से पकड़ के और फ्यूज़ को निकाल लेना है। ठीक है दोस्तों, और मैं अब इस फ्यूज़ को आपको दिखा देता हूँ कि ये हमारा सही कंडीशन में है या ये ख़राब हो चुका है। तो मैं यहाँ पर कैमरे को थोड़ा फोकस में कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी यहाँ पर ज़रा आ नहीं रही है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मेरे ये फ्यूज़ रखे हैं, जो स्पेयर फ्यूज़ रखे हुए हैं मैंने, कभी भी ये काम आ जाते हैं। तो आपको भी अपनी गाड़ी में स्पेयर फ्यूज़ रखने चाहिए, कभी भी आपके ये काम आ सकते हैं। दोस्तों मैं पहले आपको ये दिखा देता हूँ, जो मेरा नया फ्यूज़ है वो ये वाला है, और इस पर मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। जो इसका फ्यूज़ के अंदर ये जो ऐसे बैंड करके घूम रहा है वो बिल्कुल ठीक है। और दोस्तों जो हमारा ख़राब वाला फ्यूज़ है वो भी मैं अब आपको दिखा देता हूँ। ये तो हमारे सही वाला है और ये ख़राब वाला है जो मैं अब आपको दिखा रहा हूँ। तो इसके बीच में जो ये ऐसे बैंड करके घुमा हुआ है अंदर वायर, तो वहाँ से बीच में कट लगा हुआ है उसके, तो यानी कि ये फ्यूज़ हमारा ख़राब हो गया है और इसको मैं फेंक देता हूँ। और दोस्तों ये हमारे नया वाला फ्यूज़ है जो कि इसका जहाँ पर बैंड हो रहा है वायर वहाँ पर बिल्कुल ठीक है वो, यानी कि ये फ्यूज़ हमारा अच्छा है, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसको लगाने के लिए सिंपली यहाँ पर रखना है और फ्यूज़ को रखने के बाद उसकी जगह पर यहाँ पर ऊपर से उसको थोड़ा सा दबाव डालना है ताकि फ्यूज़ प्रॉपर अंदर चला जाए। और हमारा फ्यूज़ यहाँ पर दोस्तों लग चुका है। और अब सिंपली हमें क्या करना है, इसके कवर को यहाँ पर लगाना है वापस से। ठीक है दोस्तों, तो इस कवर को मैं जल्दी से यहाँ पर लगा देता हूँ। तो लगाने के लिए इसको सिंपली इसके फ्यूज़ बॉक्स के ऊपर रखना है और ज़ोर से इसको पुश करना है, तो यहाँ पर ये लॉक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमारा फ्यूज़ बॉक्स तो बंद हो चुका है। और अब आते हैं हम अपना ऊपर की साइड यहाँ पर। और दोस्तों जो हमारी की है, तो हम इसमें अपने गाड़ी के अंदर चाबी को लगाएंगे और चेक करेंगे कि हमारे जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की लाइट है वो वर्क करने लगी है या नहीं करी है। ठीक है दोस्तों, तो ये मेरे पास की है इसकी, तो मैं इस पर गाड़ी के अंदर इसको लगा देता हूँ यहाँ पर। और पहले करता हूँ इग्निशन ऑन, और इग्निशन ऑन करने के बाद एक बार और चाबी को घुमाना पड़ेगा यहाँ पर। तो ये मैं चाबी को घुमा देता हूँ और ये देख सकते हो दोस्तों हमारे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के ऊपर लाइट आ गई है। यहाँ पर हमारा जो हैंड ब्रेक है उसकी भी लाइट आ गई है और बैटरी की भी आ गई है। तो मैं यहाँ पर आपको दोनों को एक साथ करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने चाबी को बंद किया यहाँ पर और अब दोबारा से मैं आपको यहाँ पर दोनों एक साथ में दिखा देता हूँ। तो ये मैं चाबी को एक बार फिर से घुमाने जा रहा हूँ और दोस्तों देख सकते हो वहाँ पर लाइट जल चुकी है। तो दोस्तों एक बार फिर से इसको यहाँ पर बंद करके देख लेते हैं और दोबारा से चाबी को घुमा के दिखाते हैं। और देख सकते हो दोस्तों दोबारा में भी यहाँ पर हमारे इंस्ट्रूमेंट्स क्लस्टर के अंदर लाइट आ चुकी है। ठीक है दोस्तों,
तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही या नहीं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके, और वहां पर आकर मुझे मैसेज कर सकते हैं, गाड़ी से रिलेटेड कुछ भी वहां पर पूछ सकते हैं आकर।
और अगर मुझे कोई चीज़ नहीं समझ आती है तो आप मुझे उस चीज़ का फ़ोटो सेंड कर सकते हैं या शॉर्ट वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर मुझे सेंड कर सकते हैं, ताकि मुझे वो चीज़ समझने में आसानी होगी और मुझे आपको समझाने में भी बहुत आसानी पड़ जाएगी वो चीज़। ठीक है दोस्तों, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर आकर फॉलो करें। तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की लाइट को कुछ इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।